आज की इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ tomato puree की बहुत ही आसान सी रेसिपी जिसे आप झटपट घर पे बना सकते हो और इसे प्रिजर्व भी कर सकते हो। तो इस वीडियो में इसे मैंने कैसे बनाया है और कैसे आप लंबे टाइम तक इसे प्रिजर्व कर सकते हो वो सभी हम इस वीडियो में देखेंगे। Hey everyone, this is Sneha Gupta recipes and vlog channel. ठंड के मौसम में मिलने वाले टमाटर बहुत ही ज़्यादा जूसी होते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी होते हैं। और ठंड के मौसम में हम टमाटर से सूप बनाते हैं और तरह तरह की रेसिपीज़ भी बनाते हैं। तो इसी टमाटर से आप बना करके रख सकते हो साल भर के लिए tomato puree. तो चलिए इसे देखते हैं मैंने कैसे बनाया है। तो ये मैंने लगभग 3kg tomatoes लिए हैं, जिसके ऊपर से मैंने हरे पार्ट को निकाल लिया है और पीछे से आ, कट लगा दिया है। अब मैंने एक बड़ा सा कुकर लिया है जिसमें मैंने सारे टमाटर को डाल दिया है और इसमें एक विसल आने तक इसे हम कुक हो जाने देंगे। तो जितना आपका एक कुकर में जाएगा उतना ही हम डालेंगे और बाकी जो टमाटर बच गए हैं उसे हम दूसरे कुकर में लगा लेंगे। तो एक विसल आने तक इसे हम कुक कर लेंगे और बचे हुए टमाटर को मैं दूसरे कुकर में डाल ले रही हूँ। एक विसल आने के बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और टमाटर को थोड़ा ठंडा कर लेंगे। आप देख सकते हो इसके जो छिलके वो आसानी से निकल जा रहे हैं। तो अभी इसका छिलका नहीं निकालना, इस तरह से छान करके इसका पानी अलग कर लेना है। और बड़ा सा कुछ आप इस तरह का एक फ्रूट प्रोसेसर ले सकते हो, इसमें आप सारे टमाटर को डाल करके दो से तीन बार चलाने के बाद ये काफ़ी अच्छे से ये ग्राइंड हो जाता है। उसके बाद इसे हम छान लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे चला लिया है और ये काफ़ी अच्छे से पिस गया है। इसे हम एक बड़ी सी छन्नी लगा करके इसे छान लेंगे। तो छान लेने के बाद जो भी छिलके और इसके बीज बचेंगे उसे हम हटा देंगे। जैसा आप देख रहे हो इसमें से रस जो भी था वो अच्छे से छन चुका है। सेम वे बचे हुए टमाटरों को भी हम उसी तरह से आप मिक्सी में भी इसे पीस सकते हो और इसे मैंने छान लिया है। अब सभी को मैंने छान लिया है, उसे गैस का फ्लेम में हम इसे रख देंगे। हाई फ्लेम में रखेंगे और लगातार चलाते रहेंगे। जो पानी बच गया था जिसे मैंने छान करके अलग किया था उसे हम अभी नहीं डालेंगे। जैसे इसमें बबल्स आने लगेंगे यहाँ पे हम एक चम्मच नमक ऐड कर देंगे और एक चम्मच चीनी ऐड कर देंगे। चीनी से आपका जो ये puree है ये मीठा नहीं होगा। ऐसा मैंने क्यों किया है मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। अब बचे हुए जो पानी थे उसे भी मैं छान ले रही हूँ ताकि जो भी बीज हों टमाटर के वो निकल जाएं। और आप देख सकते हो जो हमारी puree है वो काफ़ी बढ़ चुकी है और इसे अच्छे से हम हाई फ्लेम में ही कुक करेंगे। और आप देख सकते हो कुक करते हुए ये रिड्यूस हो चुका है और वन फोर्थ ही बच गया है। जब ये वन फोर्थ बच जाएगा आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े इसमें बबल्स आने लगेंगे और आसपास जो puree है वो फैलने लगेगी। तो काफ़ी ध्यान से यहाँ पे चलाना, नहीं तो हाथों में पड़ जाता है।
और यहाँ पे हम इसे चेक भी कर लेते हैं। चेक कैसे करना है मैं आपको बताऊँगी। आप देख सकते हो काफ़ी थिक है, इससे ना बहुत ज़्यादा पानी नहीं निकलना चाहिए। तो आप देख रहे हो यहाँ पे puree मैंने जो प्लेट में रखा है ना उसे बहुत मतलब बहुत ज़्यादा नहीं निकल रहा है, हल्का हल्का पानी निकल रहा है। इसे हम थोड़ा सा फाइव मिनट्स और कुक करेंगे और गैस का फ्लेम यहाँ पे ऑफ़ कर देंगे। तो इसी तरह का puree हमें रहना चाहिए जैसा आप कंसिस्टेंसी देख रहे हो। बस इसी कंसिस्टेंसी में हम गैस का फ्लेम यहाँ पे ऑफ़ कर देंगे। और ये भी हल्का ठंडा है, पूरा ठंडा हम नहीं करेंगे। इसके बाद इसमें हम Sodium Benzoate डालेंगे। ये बहुत ही ज़रूरी है। मार्केट में भी जो puree और सॉस मिलते हैं उन्हें उसमें भी यही चीज़ यूज़ किया जाता है। और साथ ही इसमें हम वाइट Vinegar डालेंगे लगभग दो चम्मच। इससे जो है ना ये puree बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। अगर आप एक साल के लिए भी इसे प्रिजर्व करोगे तो आपकी puree बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। इसे आपको फ्रिज में स्टोर करके रखना है एयर टाइट कंटेनर में। अगर आप इसे वन मंथ के लिए चलाना चाहते हो तो आप इसमें से Vinegar भी डाल सकते हो। तो आप देख सकते हो मैंने सॉस की ही बॉटल को यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पे। उसे मैंने वॉश करके अच्छे से ड्राई कर लिया है। कोन की हेल्प से इन बॉटलों में हम इस puree को भर लेंगे। जब टमाटर नहीं मिलता है या जब टमाटर की रेट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो उस टाइम आप इस puree को यूज़ कर सकते हो अपनी सब्जियों में, या जहाँ पे भी टमाटर का आप यूज़ करते हो वहाँ पर आप इन puree को भी यूज़ कर सकते हो। तो बहुत ही आसान हो जाता है। देखा आपने कितनी कम मेहनत में और कितनी आसानी से आप बना करके इस तरह का puree बॉटल में भर के और फ्रिज में स्टोर कर सकते हो। ये एक साल तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इस तरह से अगर आप बनाओगे तो आपकी puree बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनेगी। तो अब मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने यहाँ पे चीनी का यूज़ क्यों किया था, क्योंकि Sodium Benzoate और Vinegar काफ़ी ज़्यादा खट्टी होती है। इससे जो टमाटर का यानी कि tomato puree का जो टेस्ट है वो काफ़ी खट्टा हो जाता, इसलिए इसको बैलेंस करने के लिए मैंने यहाँ पे चीनी का यूज़ किया था। तो इस प्रोसेस को, इस प्रोसेस से आप भी अब tomato puree ज़रूर घर पे बनाएं और अपने कमेंट्स मुझे कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें कि आपको मेरी आज की ये रेसिपी कैसी लगी। पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ इस रेसिपी को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में एक और बेहतरीन रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप मुझे Instagram एंड Facebook page में भी लाइक कर सकते हो। Till then bye.